हेलो गाइस यार कैसे आप सभी लोग, और आज की वीडियो में हम दोबारा से आ चुके हैं Minecraft में। तो यार आज मेरे पीछे एक लाइक फार्म देख रहे होगे जिसको भाई नहीं पता, लाइक जिसको पता है भाई उसको बहुत अच्छी बात है कि पता है, बट जिसको नहीं पता उसके लिए भाई बहुत अच्छी बात है, ठीक है। क्योंकि यार ये Minecraft का सबसे भाई यूजलेस फार्म है भाई, लिटरल भाई मैं कह रहा हूँ कि, बट आप सोच रहे होगे कि यार फिर अगर यूजलेस फार्म है तो इसके ऊपर वीडियो क्यों बना रहा हूँ मैं। तो ये भाई जिसको पहले तो नहीं पता इस फार्म का, ये भाई snowball फार्म है, ठीक है। तो आपको पता होगा भाई snowball किसी चीज में नहीं यूज आती, ठीक है। बट आज, आज की इस वीडियो में भाई हम इस यू अनयूजफुल फार्म को, ठीक है, यूजलेस फार्म को यूजफुल बनाने वाले हैं। वो भाई आपको आगे वीडियो में पता लगेगा। पहले तो मैं इसको बताऊंगा कि फार्म कैसे बनता है, फिर इसका यूज बताऊंगा, बहुत तगड़ा यूज है भाई इसका। तो बिना किसी देरी से फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। यार पहले तो यार इसकी थोड़ी सी सामग्री देख लेते हैं कि इस फार्म को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा। तो फर्स्ट में आ जाती है भाई स्टोन ब्रिक्स, कोई भी बिल्डिंग ब्लॉक, ठीक है, हॉपर, चेस्ट और पिस्टन भाई। फिर हमें चाहिए रेड स्टोन रिपीटर, ग्लास और भाई रेड स्टोन और रेड स्टोन टॉर्च और भाई लीवर और स्नो भाई और कार्व्ड पंपकिन, ठीक है। तो नॉर्मल पंपकिन को आप शीयर से कार्व्ड कर सकते हो। तो यार ये ना भाई ऐसा पहले ऐसा होता था कि यार ये ना अगर आप भी ये फार्म बनाते हो तो यार आप अपने रिसोर्सेज वेस्ट कर रहे हो, ठीक है। लाइक इसमें आप देख रहे हो कि कोई रिसोर्स नहीं है, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि आप रिसोर्सेज बेस्ट वेस्ट कर रहे हो, ठीक है, अगर आप ये फार्म बना रहे हो। बट अभी ऐसा नहीं होगा भाई, क्योंकि आज मैं इस फार्म का आपको यूज बताने वाला हूँ। लाइक बहुत तगड़ा भाई, मुझे तो बहुत तगड़ा यूज लगा, ठीक है। तो इसलिए, इसलिए मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। तो पहले तो थोड़ा सा एरिया ये क्लियर कर लिया हमने, क्योंकि यार थोड़ा सा पीछे को जाएगा हमारा फार्म। <clears throat> तो इसको भाई बनाने के लिए दो पांच मिनट लग गए यार ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। तो फिर आपको एक चेस्ट रखनी है और क्राउच कर कर भाई हॉपर रख देने हैं दो। आप यार चार हॉपर्स भी रख सकते हो, बट मैं तो आपको दो ही प्रेफर करूंगा कि दो हॉपर रखो, ठीक है। ज्यादा क्योंकि भाई फायदा नहीं है, ठीक है, नुकसान है उल्टा। तो साइड पर भाई एक ब्लॉक लगा देना और फिर भाई क्राउच कर कर वो थोड़ा सा ऊपर चले जाते हैं, क्राउच कर कर दोनों साइड भाई ऐसे पिस्टन लगा देनी है आपको, ठीक है। तो ध्यान से देखना भाई इस वीडियो को, ठीक है। तो फिर हमको यार थोड़ी सी बाउंड्री कर देनी है और भाई इसको फोर की हाइट तक लेकर जाना है, क्योंकि यार लाइक वो हमें बाद, बाद में बताऊंगा कि फोर की हाइट क्यों लेकर जानी है। तो दो ये हो गया, दो नीचे थे हमारे ब्लॉक, और इसको भाई सिंपल हमें फिर फोर की हाइट तक लेकर जाना। और फिर वो फोर की हाइट तक जब हम ले गए तो उसके ऊपर एक, एक ना छत लगा देनी है हमने, ताकि यार इसमें जो हमारा स्नो गोलम आएगा, ठीक है, तो उस वो भाई अगर लाइक कोई बारिश होती है तो वो मर जाता है, ठीक है, तो इसकी वजह से वो मरेगा नहीं। तो फिर आपको सामने भाई ग्लासेस लगा देनी है ताकि यार आप उस स्नो गोलम को देख भी पाओ और वो एस्केप भी ना कर पाए, ठीक है। तो अगर डब्बा सा बना देंगे तो यार वो देखने में नहीं अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा भाई हमारा लाइक रेड स्टोनिंग का काम आता है। सबसे पहले तो एक लाइक ऐसे ब्लॉक लगा देना पिस्टन के नीचे, और इसका कोई सेंटर तो है नहीं भाई फार्म का, ठीक है। तो अंदाजे से जहाँ पर आप ब्लॉक रखना चाहते हो रखो। अभी भाई रेड स्टोनिंग का काम है, अभी ध्यान से देखना, ठीक है। तो लाइक आप एक ब्लॉक रखना, आप एक ब्लॉक और दूसरे उसके ऊपर ऐसे भाई लाइक आपको जैसे हम गोलम समन करते होते ना वैसे भाई ऐसे ही अपनी शेप बना ली, ठीक है। तो फिर आपको ना एक कोई भी साइड पर रेडस्टोन टॉर्च लगा देनी है और उसके भाई सामने इस वाले ब्लॉक पर, ठीक है, उसके एक ब्लॉक छोड़कर आगे, ठीक है, वहाँ पर रेडस्टोन लगा देना है। और भाई जिधर की साइड हमने रेडस्टोन लगाई है उधरली साइड ही ये रिपीटर को लाइक फेस करना चाहिए, लाइक उधर को ये फेस कर रहा है कि अभी ये देखो भाई हमारी रेडस्टोन इधर है ना, अगर आपने लाइक दूसरी साइड लगाई है तो दूसरी साइड फेस करना चाहिए। और टॉर्च भी भाई बहुत जरूरी है। और फिर आप लीवर लगा दो इस साइड पर, तो ये हमारा रेडस्टोन का क्लॉक बन गया। लीवर को बंद कर सकते हो फिर आप लाइक उससे हमारा लाइक ये भाई, ताकि यार लीवर से हम अपनी मर्जी से इस फार्म को बंद कर पाए, चालू कर पाए, ठीक है। तो फिर यार आपको ऐसे रेडस्टोन लेकर आनी है, दो ब्लॉक ऐसे, और भाई फिर आपको ना यहाँ पर आकर यहाँ पर आपको एक रिपीटर लगा देना है और उसकी टेक टिक एक, एक कर देनी है, ठीक है भाई। तो फिर आप यहाँ पर देखो हमारा, तो आपका अगर ये पिस्टन ऐसे चालू हो रहा है, ठीक है, लाइक ऐसे वर्क कर रहा है, तो यार फिर आपका फार्म बिल्कुल सही है। और फिर सेम प्रोसेस हम दूसरी साइड भी करेंगे भाई। तो इसको थोड़ा सा ऑन कर लेते हैं। तो ये देखो भाई, तो ये देखो हमको फिर इसको ना पिस्टन तक लेकर जाना है। और अभी देखना भाई कि हमारे ना सामने जाकर देखना आप कि अगर आपके पिस्टन ऐसे काम कर रहे हैं, लाइक अच्छा काम कर रहा है, ठीक है, तो हमारा सही वर्क कर रहा है। अभी के फिलहाल के लिए इसको भाई बंद कर देते हैं। और अभी भाई हमको क्या करना होगा, तो यार फिर हमको फार्म के ऊपर जाना और ऊपरले दो ब्लॉक भाई तोड़ लेने और यहाँ पर हमें अभी स्नो गोलम समन करना है। जिसको नहीं पता कोई नहीं भाई, मैं बता देता हूँ अभी क्या कैसे करते हैं भाई। हमको स्नो लेनी है और कार्व्ड पंपकिन लेना है। और यार ये मेरे मुंह पर कैसे चढ़ गया रे, अबे भाई ये क्या हो गया। तो हमें स्नो को यार नीचे रखना है, ठीक है, सेकंड हॉपर के ऊपर, ठीक है। तो दो हमने रख दिए स्नो और ऊपर हम कार्व्ड पंपकिन रख देंगे तो हमारा स्नो गोलम लाइक बन गया, ठीक है, समन हो गया। तो इसको आप पहले भी बना सकते हो भाई, ताकि यार फिर आपको लाइक ऊपर जाने का बार बार झंझट ना हो। तो फिर हमको यार थोड़ा सा ना कैलकुलेशन कर कर लाइक दो ब्लॉक इस ऐसे लगा दिए मैंने। तो फिर हमको ना एक रूम बना देना है इसके पीछे, ताकि यार कोई भी वाटर आए, अगर लाइक बारिश आए, ठीक है, वाटर आए, कुछ कुछ भी हो, तो हमारा ये सिस्टम खराब नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अभी यार फटाफट से एक मिनट देना, ये तो भाई आप बना ही लोगे, थोड़ा छोटा सा रूम है, ठीक है। तो इस रूम को मैं बनाकर आपको मिलता हूँ। फिर हमको क्या करना है कि अंदर टॉर्चेस लगा देनी है, ताकि यार कोई ज़ॉम्बी वगैरह समन ना हो इसके अंदर। तो वैसे तो भाई होगा नहीं, फिर भी यार सेफ्टी के लिए आप लगा दें, क्योंकि यार अगर क्रीपर इसके अंदर स्पॉन हो गया तो, तो यार आपको पता ही है कि क्या होगा, फिर वो आपके फार्म का क्या हाल करेगा, ठीक है। तो सिंपल टॉर्चेस लगा दो। और भाई हमारा अभी ये फार्म हंड्रेड परसेंट बनकर रेडी है, ठीक है। तो अभी यार इसको पहले तो यार मैं दिखाता हूँ कि इसको लाइक इसका अभी बताता हूँ कि पहले तो यार स्टार्ट कैसे करते हैं फार्म को, और उसके बाद भाई आपको एकदम एकदम भाई यूज इसका बताता हूँ कि क्या यूज है। तो भाई यार अभी आप इस चेस्ट में देख रहे हो, ये चेस्ट खाली है, ठीक है। तो फिर आपको अपने रूम के अंदर आना है। तो उसके रूम के अंदर आने के बाद भाई आपको ना ये लीवर को ऑन कर देना है, ठीक है। ये भाई सारा फार्म इस लीवर पर है, ठीक है। इसको अगर आप ऑन कर दोगे तो आपका snowball farm लाइक ये बन जाएगा। और एक यार ये गलत चीज होगी मुझसे, तो यहाँ पर फिर आपको रेड स्टोन टॉर्च लगा देनी, ठीक है, पिस्टन में, तो यार ये वर्क करेगा, वरना नहीं करेगा, ठीक है। तो अभी मैं जाकर बाहर दिखाता हूँ। और भाई यार ये देखो, अबे यार, अबे भाई पिग हमारा भाई उद्घाटन करने आया भाई फार्म का। अबे ले यार तू भी क्या याद रखेगा, जा अंदर भाई, जा अबे जा ना। अरे भाई साहब ये देखो भाई क्या नखरे हैं इन जानवरों के यार। तो खैर कोई नहीं भाई, जिस दिन मैं मशहूर हो गया ना तू भाई मेरे पास आने आएगा भाई, तू तो भाई पिक पिक को कह रहा हूँ यार, आपको नहीं कह रहा, ठीक है। तो अभी चेस्ट में देखते हैं कि हम देखो यार लाइक चेस्ट में देखते हैं कितना हमारे पास। अब ये देखो भाई, तो ये हमारा, इसका मतलब है कि हमारा snowball farm एकदम भाई अच्छे से वर्क करता है, ठीक है। तो अभी ये तो हो गया भाई snowball farm कैसे होता है, कि कैसे वर्क करता है, कैसे बनता है। तो अभी इसका मैं आपको खतरनाक यूज बताता हूँ। तो यार मैंने भाई ये अभी ब्लेज समन कर ली, ठीक है। तो यार आप सोच रहे हो कि इसका भाई फार्म का ब्लेज से क्या लेना देना है। तो यार इस जो अभी अपडेट आई है ना, तो ये देखो भाई मैंने दो अभी वॉल्स मार दी, तीन चार पांच छह और ये सात भाई देख रहे हो यार। ये यूज था जिस यो भाई Minecraft का सबसे यूजलेस फार्म है, ठीक है। वो भाई ब्लेज जैसे खतरनाक वो उसको मॉब को भाई खतरनाक ही गिनूंगा, क्योंकि यार Minecraft pocket edition में भाई इसको मारना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, ठीक है भाई। आपको पता है एक नॉर्मल मॉब को मारना भी कितना मुश्किल होता है, लाइक Minecraft pocket edition में तो भाई चलना ही कितना मुश्किल होता है। अभी यार ये देखो भाई, तो थोड़ा सा भाई लाइक इसमें रिस्क भी कम होगा। तो वो बात अलग है कि भाई अगर आपके पास लाइक लूटिंग वाली स्वॉर्ड है, ठीक है, तो फिर आपको तो यार बेवकूफी हो गए जो यार फिर इस बॉल्स का यूज करेगा। तो लूटिंग वाली अगर स्वॉर्ड नहीं है, लाइक आपका है कि जल्दी जल्दी मारना है हमने लाइक उसको ड्रैगन को या ब्लेज को, भाई ब्लेज को ही ले लेते हैं कि लाइक ड्रैगन को जल्दी जल्दी मारना, ठीक है। तो लाइक अगर आपको फिर ब्लेज जा रहे हो, अगर आपके पास भाई ये फार्म है, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि भाई स्पीड रन में आप ये फार्म बनाओ, वो तो भाई बेवकूफी वाली बात है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अगर यार ये नहीं लाइक कुछ तो काम आ गया आया भाई ये, और अगर आप नॉर्मल बॉल से इसको लाइक उसको मारेंगे भाई किसी भी मॉब को, ठीक है, तो उसको नहीं डैमेज मिलेगा। और यार एक और अच्छी बात भाई, ऐसा नहीं कोई इसमें लाइक अगर हम snowball से मारते हैं कि लाइक ब्लेज को, तो उसका कोई भाई रेट कम हो जाएगी लाइक ब्रेस रॉड गिराने की ड्रॉप करने की रेट कम हो जाएगी। ये भाई बिल्कुल भी नहीं है, आप देख सकते हो कि जितनी भी मैंने ब्लेज मारी वो सारी भाई हम मुझे रॉड ड्रॉप कर रही थी। और भाई अगर आप लाइक सर्वाइवल में ही खेलोगे ऑफ़ कोर्स भाई आप तो तो फिर आप एक अच्छा सा भाई चैम्बर बनाना ताकि आप आपके पीछे से ना अटैक हो पाए और आप ब्लेज को धड़ाधड़ मारे जाओ भाई, एकदम स्टैक के स्टैक भरकर लेके जाना भाई स्नो बॉल्स के। तो ऐस भाई फिर देखना आपकी कैसा भाई, और ऐसा भी नहीं कोई रेट कम हो रहा है इसका थ्रो करने का ब्लेज का, ठीक है? तो ब्लेज भाई अपनी रॉड जितना लाइक उनका होगा, अगर आप स्वॉर्ड से मारोगे फिर भी उतना ही वो रॉड लाइक ड्रॉप करेंगी, अगर आप स्नो बॉल से मारोगे फिर भी वो उतनी रॉड ड्रॉप करेंगी, ठीक है? तो पता नहीं यार आज मेरी लाइक क्या हो गया, थोड़ा सा बोलने में दिक्कत होगी। तो यार इस वीडियो के लिए भाई मैंने बहुत रिसर्च की, खाली भी आपको लगता होगा कि लाइक कुछ नहीं है भाई बट मैं कह रहा हूँ कि कुछ नहीं है। बट यार लाइक यार मैं भाई सोच रहा था कि लाइक सबसे यूजलेस चीज़ कौन है? भाई कॉपर है। मेरे दिमाग में तो भाई वही आती होती, ठीक है? बट मैंने सोचा भी भाई अभी तो यार कॉपर की कुछ चीज़ें बनने लगी हैं, ठीक है? तो अभी भाई यूजलेस क्या था भाई? स्नोबॉल जिसका भाई, जिससे भाई कुछ भी नहीं होता। तो इसलिए भाई मैंने सोचा कि ये वीडियो बनाते हैं कि लाइक कुछ इसका लाइक यूज़ तो है लाइक अगर आप सात स्नो बॉल मारोगे, ठीक है ब्लेज को तो वो डेड है। वो कोई इसका भाई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, आप बनाकर देखो इस फार्म को और इसको भाई ट्रिक को भी यूज़ कर कर देखना। अभी भाई BEDROCK या लाइक मुझे ये नहीं पता कि जावा में काम करेगी, ठीक है? मैं तो POCKET EDITION में खेलता हूँ BEDROCK एडिशन एक ही बात होती है। इनमें तो भाई ये हंड्रेड परसेंट काम करेगी बट मुझे जावा का नहीं पता कि जावा में काम करेगी नहीं या हाँ या ना। तो मुझे बताना कि यार आपको ये वीडियो कैसी लगी भाई कमेंट कर दिया करो तो मोटिवेशन मिलती है और पता भी लग जाता है, ठीक है, आपको कैसी वीडियो चाहिए, ठीक है आगे। तो कमेंट में बता देना, कोई सजेशन भी दे देना, वो वीडियो बना देंगे भाई हम, कोई दिक्कत की बात नहीं है। हाँ यार ये थी भाई आज की वीडियो, अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और यार मुझे बताना कि ये फार्म और ये वीडियो कैसी लगी। और यार मेरा बहुत मेहनत लगी है इसको, लाइक मैं बहुत देर से भाई देख रहा था, मैंने बताया वीडियो को, अगर आपने पूरी देखी है तो। चलो यार अगले हम, हम मिलेंगे अगली और नई मज़ेदार सी वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye. और सब्सक्राइब करे बिना मत जाना, ठीक है।